लोकसभा चुनाव इस समय नज़दीक आ गया है और जैसे जैसे गर्मी चढ़ रही है वैसे वैसे राजनीतिक पारा जो है हाई होता जा रहा है। अलग अलग क्षेत्रों से अलग अलग लोकसभा जो है क्षेत्र से अपना अपना हर पार्टी जो है अपना प्रत्याशी उतार रही है, अपना अपना दाव ठोकने पर लगी है, ताल ठोक रही है और कौन विजेता होगा अपना अपना लोग जो है फील्ड में घूम रहे हैं। इस समय आज मैं मौजूद हूँ ghosi लोकसभा में और ghosi लोकसभा में मेरे साथ हैं om Yadav जी हैं और ओम ये टैटू बॉय के नाम से, टैटू टीम के नाम से जाने जाते हैं और ये अखिलेश के दीवाने हैं और अखिलेश की इनके टीम है, अखिलेश के साथ रहती है। ghosi चुनाव पे बात होगी। ghosi सपा और सुहेलदेव पार्टी, दो पार्टी है। दो पार्टी से जो है उसमें छड़ी और साइकिल की लड़ाई है। साइकिल और छड़ी में देखें कि क्या होता है। आइए मैं इनसे चर्चा करता हूँ। हाँ, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आपके चैनल के दर्शकों को भी दिल से धन्यवाद।
जी, ghosi का क्या माहौल है, कैसे घुसा देंगे क्या?
ghosi में घुसा देंगे, फिर से घुसा देंगे। अगली बार पचास हज़ार से घुसाए थे, ईवीएम में वोट की बात हम कर रहे हैं घुसाने की, पचास हज़ार से घुसाए थे, इस बार एक लाख से घुसा देंगे हम लोग।
हाँ, हम्म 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 हम्म।
वोट, ज़्यादा वोट जी।
और इस बार जो है Omprakash rajbhar दावा कर रहे हैं कि इस बार जो है उनके लड़के मैदान में हैं और उनका जो है संग वो बीजेपी से उनका गठबंधन है, तो कहीं ना कहीं देखा जाए एनडीए तो उनको एक सीट दी है, पूरा पूर्वांचल जो है राजभरों का वोट ले रही है, उनको एक सीट मात्र ghosi के लिए मिली है और ghosi भी दाव पे लगा है, तो उसके बारे में क्या कहेंगे आप?
ghosi क्यों दिया जा रहा है? माननीय विधायक, माननीय मंत्री Omprakash rajbhar जी को ghosi क्यों दिया जा रहा है?
हम्म
इसलिए दिया जा रहा है कि जब तक ghosi को आप क्वालिफाई नहीं करेंगे, पास नहीं कर लेंगे, जीत नहीं लेंगे, एक से दूसरा टिकट नहीं दिया जाएगा।
हम्म हम्म हम्म
इसी ghosi के माध्यम से माननीय मंत्री जी के औकात को भी नापने का काम किए कर रही है भारतीय जनता पार्टी।
हम्म।
ghosi नहीं जीतेंगे, पूर्वांचल नहीं जीतेंगे तो मंत्री नहीं रहेंगे, ये मैं खुल के कह दे रहा हूँ आपके चैनल पे।
पिछले उपचुनाव में देखा जाए तो बहुत बड़े बड़े इनके दावे थे और Akhilesh Yadav से इनकी सीधी टक्कर हो गई थी, प्रत्याशी वहाँ बीजेपी का था, लेकिन ये कह रहे थे कि लड़ाई जो है अखिलेश से और हमसे है और वहाँ से बुरी तरीके से हार के गए और फिर उसी ghosi में आए हैं और इस बार जो है जनता उनको किस तरीके का जवाब देगी वहाँ?
आन का आटा आन का घी चाबस चाबस बाबा जी।
हम्म
दूसर पा, पार्टी चुनाव लड़े आ बोले के बाप बेटा बोलल आ वही का नतीजा कि DaraSinghChauhan के पचास हजार वोट से हरा दिल।
हम्म हम्म
आज खुद पे आ गई, खुद का चुनाव लड़का लड़त ह।
हम्म हम्म
अब दर्द पता चली कि केवनो समाज के, केवनो नेता के अनाप शनाप बोलना पर का रिजल्ट आवेला, केवनी प्रकार का रिजल्ट आवेला, ई माननीय मंत्री Omprakash rajbhar जी के पता चली। आ उतना अनाप शनाप बाप बेटा ना बोली हूँ, बोली हूँ तो ज़्यादा से हरी हूँ।
हम्म हम्म
ghosi बहुत बुरी स्थिति हो जाएगी Omprakash rajbhar जी के। अगर वहीं पे किसी ghosi के राजभर समाज या किसी समाज को लड़ा देते, अपने कार्यकर्ता को लड़ा देते, तब तो चुनाव में मजा आता, टक्कर होता। लेकिन अपने बेटे को लड़ा करके ओम प्रकाश राजभर जी ने आप बैल मुझे मार, वही वाली हाल हो गई है।
आखिर क्यों विरोध है इनका?
एक टिकट मिलेगा तब भी बाप बेटा लड़ेंगे, अठारह टिकट मिलेगा तब भी बाप बेटा लड़ेंगे, बाकी कार्यकर्ता झंडा और डंडा उठाने का काम करेंगे। ये लड़ाई है। पिछड़ों की बात करके आप नेता बन गए हैं, मंत्री बन रहे हैं, विधायक बन रहे हैं, और जब पिछड़ों का हक अधिकार नहीं मिला तो क्यों आपने शपथ लिया दोबारा? ये मंत्री पद का शपथ लेकर के अपने राजनीतिक स्तर को खत्म करने का काम ओम प्रकाश राजभर माननीय मंत्री जी ने किया है।
अरे बीजेपी उनको मंत्री बनाई है, दो तीन विभाग उनको दिया है और बड़ी बड़ी जिम्मेदारी उनको दी है।
बीजेपी ही मंत्री बनाई थी और बीजेपी ही मंत्री पद से भगा करके इसी जहूराबाद में डौड़िया रहे थे।
हम्म।
होमगार्ड कोतवाली में कोई सुनने वाला नहीं था, यही ओम प्रकाश राजभर विधायक थे। बीजेपी ही बनाई थी, samajvadi party नहीं बनाई थी। वही है बता रहा हूं कि अगर पूर्वांचल हारते हैं, ghosi हारते हैं, तो मंत्री पद से उठाकर तुरंत फेंक दिया जाएगा, फिर बिना मंत्री के घूमेंगे ओम प्रकाश राजभर।
बड़ी बात कर रहे हैं आप।
बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। और इनको मंत्री चुनाव से पहले इसलिए बनाया गया है कि अपने समाज का वोट बीजेपी पे डलवा सकें, पूर्वांचल का वोट बीजेपी को दिलवा सकें। चुनाव के बाद तुरंत मंत्रिमंडल का जो पंचायती राज है विभाग दिया गया है। आप नहीं समझ पा रहे हैं, जनता नहीं समझ पा रही है कि अचानक से अचानक से इतना क्यों दिया जा रहा है उस इंसान को। नौ महीना कुछ नहीं दिया गया, नौ महीना तक दौड़ाया गया और नौ दिन बचा है आचार संहिता में, तो आप उसको विभाग पे विभाग दे रहे हैं, इसलिए उनको खुश किया जा रहा है। कहीं ना कहीं बीजेपी जानती है कि कब ये घात कर देंगे, कोई इनके पे भरोसा नहीं है, इनको घात ना करें इसलिए इनको खुश किया जा रहा है।
आपका क्या मानना है कि ओम प्रकाश राजभर जी मंत्री बने हैं तो ये चुनावी लॉलीपॉप है?
मुर्गा बने हैं, मैं तो लगातार चिल्लाता रहता हूँ, कौन कह रहा है कि मंत्री बने हैं?
कैसे मुर्गा? मुर्गा कटता भी है।
तो कटेगा तो बिरयानी बटेगा। मैं बता रहा हूँ, चुनाव का इंतजार करिए, ghosi में बहुत बुरी स्थिति हो जाएगी। गलती सिर्फ उन्होंने यही किया है कि अठारह टिकट मिलता है तो अब बाप बेटा ही लड़ते हैं, एक टिकट मिलता है तब भी बाप बेटा ही लड़ेंगे, बाकी कार्यकर्ता क्या करेंगे? उनके समाज के लोग ही उनका विरोध कर रहे हैं।
फिर भी राजभर समाज कह तो रहा है कि हम उनके साथ हैं।
राजभर समाज तो अभी उपचुनाव में भी कह रहा था कि उनके साथ है, उनका पैसा लेके, उनका गाड़ी लेके खुद अपने मुंह से कह रहे थे कि आप लोग प्रचार नहीं कर रहे हैं, खा पी के घूम रहे हैं। वही हाल होगा, उससे भी बुरी स्थिति हो जाएगी ओम प्रकाश राजभर जी का।
उनके एक विपक्षी हैं, उनके पार्टी से निकले Mahendrarajbhar हैं, सुहेलदेव स्वाभिमान अपनी पार्टी बनाए हैं और पिछले चुनाव में भी वो जो है उनके प्रत्याशी का जो है पर्चा खारिज कर दिया गया। उसके बाद जो है वो सपा के साथ हो गए और सपा को समर्थन अपना दे दिए। इस बार भी हमसे उनसे बात हुई है, एक इंटरव्यू हुआ तो उसमें कहे कि Akhilesh Yadav मेरे लिए कुछ बड़ा करने वाले हैं, मैं बताऊँगा नहीं लेकिन करेंगे। और इस बार भी आ, क्या नाम है उसके साथ वो दावा कर रहे हैं कि ओम प्रकाश राजभर आ गए, उनके लड़के आ गए, इस बार ghosi में दूध का दूध और पानी का पानी हम कर देंगे।
देखिए पत्रकार महोदय, मैं बता दूं, Mahendrarajbhar वाकई राजभरों का नेता है।
हम्म हम्म
पहली बार लड़ाया अपने पार्टी को बनाने के बाद, पहली बार किसी अपने कार्यकर्ता को लड़ा दिया, खुद लड़ने का काम नहीं किया।
महेंद्र राजभर एक हस्ती है, महेंद्र राजभर ही मेहनत किया तो आज ओम प्रकाश राजभर अपनी पार्टी बना रहे हैं और यहाँ तक पहुँचे हैं। पहले महेंद्र राजभर ही कार्यकर्ता थे, आज तो ना जाने महेंद्र राजभर पर आकर ना जाने कितने नए कार्यकर्ता आ गए हैं जो कटाक्ष करते हैं। अब ये दल में नहीं थे तो महेंद्र राजभर ओम प्रकाश राजभर के दल में थे और उनकी लड़ाई किसी खेती रोजी रोटी को लेकर नहीं हुई थी, इसी को लेकर हुई थी कि हमको भी लड़ाने का दीजिए, हमारा भी अधिकार दीजिए। ओम प्रकाश राजभर जी कहते हैं कि अरे पिछड़े दलित अल्पसंख्यक के लोगों अपना हक अधिकार मांगो, जब तक मांगोगे नहीं हक अधिकार मिलेगा नहीं। मैं सीखा हूँ ओम प्रकाश राजभर विधायक माननीय विधायक जी से, जहूराबाद से मैं ओम प्रकाश यादव सीखा हूँ और हक अधिकार मांगता हूँ, विकास मांगता हूँ। जहूराबाद को जो विधायक नहीं सजा पा रहा है, अरे ghosi की सम्मानित जनता, इन लोग के चक्रव्यूह में मत आना, बाप बेटाओं के चक्रव्यूह में, नहीं तो जिस तरह से जहूराबाद बर्बाद हो रहा है, दोबारा विधायक हैं, सात आठ बरिस होने जा रहा है, कुछ नहीं है जहूराबाद में, एक भी काम नहीं है, बड़ा काम नहीं है। आज भी जो काम है जहूराबाद में samajwadi party के विधायक माननीय सदा सदा फातिमा जी के द्वारा कराया गया है, तब जाकर के पावर हाउस से लेकर रोड से लेकर तहसील से लेकर हॉस्पिटल से लेकर के तो आज जहूराबाद की जनता
दू, दूसरी बार विधायक किए क्या हैं यहाँ?
वो दो काम नहीं किए हैं। मैं तो चैनल पे बोलता हूँ लगातार, इसीलिए इनके दल के लोग कमेंट भी उल्टा सीधा करते हैं। जहूराबाद में मैं बोलता हूँ तो इनके काम का जांच करा लीजिए। काम क्या बताते हैं, नाली खड़ंजा बताते हैं, जो ग्राम प्रधान अपने गांव में काम कराता है ब्लॉक से खींच करके। अब तो पंचायती राज मिल गया है, ऐसे ही कह देंगे कि प्रधान को जो काम हो रहा है वो हमारा हो। अब तो इनके पास एक मुद्दा मिल गया, बिना पंचायती राज का ही ग्राम प्रधान के काम को हड़पते थे ओम प्रकाश राजभर। जहूराबाद में नाली खड़ंजा काउंटिंग कराते हैं, काम कोई नहीं है, बड़ा काम नहीं है।
ghosi में क्या मानेंगे आप? महेंद्र राजभर कह रहे हैं कि राजभर मेरे सा, मेरे साथ है, Omprakash rajbhar कह रहे हैं कि राजभर मेरे साथ है, तो ghosi में आखिर राजभर है किसके साथ?
घोष ghosi में ghosi की जनता जिसके साथ है, आपने रिजल्ट कुछ दिन पहले देखा है, ग्यारह बजे के बाद सपैया भाग जाइए सो।
बिल्कुल।
ये सपा को यादव समाज को ना जाने बड़े बड़े बयान दिए थे, साइकिल समेत वहाँ की जनता को खाई में फेंक देने का काम किया जाता है। चालीस मंत्री, दो उप मुख्यमंत्री, खुद मुख्यमंत्री जी आ करके उस गढ़ को नहीं बचा पाए। उस समय भी राजभर बेल्ट था, चौहान बेल्ट था, हर समाज के लोग वहाँ थे, लेकिन वहाँ के लोग पढ़े लिखे हैं, शिक्षित हैं, समझने का काम किया कि नहीं जो जीत कर यहाँ से भागने का काम कर रहा है उसको नहीं। जिस तरह से राजीव राय हर एक गरीब के सुख दुख में खड़े होने का काम कर रहे हैं, किए हैं, चुनाव हार गए फिर भी।